प्रदोश वरत करने वाले को बोजन नहीं करना चाहिए। ध्यान दीजिये। फलहार करो उसमें भी नमक का सेवन मत करो। प्रदोश वरत में नमक का सेवन वर्जीत होता है। कारण क्या कारण होता है। उसका एक कारण माना गया है। नमक की वर्जित्ता जिस समय पर एक नगर में एक ब्रहमनी रहती थी। भाव से सुनियेगा प्रदोश वरत नमक को त्यागने का बाव। प्रदोश वरत की किताम में भी मिल जाएगा आपको आप पढ़ेंगे तो सुना होगा आपने। एक ब्रहमनी रहती थी एक नगर में उसका पती नहीं था। चोटा सा वालक एक साथ में रहता। चोटा सा वालक अब ब्रहमन के घर की दर्मपत्नी है। ब्रहमन कर्मकांड करने वाला, पूजन करने वाला, पाठ करने वाला, नुष्ठांड करने वाला, पूजन करने वाला, मंतर जाग करने वाला, भगवत भक्ती में डूबने वाला। ब्रहमन तो चले गया। ब्रहम्मनी बच्चे के साथ रह रही ह। आकेली निवास कर रहा है। और ब्रह्मनी बच्चे के साथ ब्रहमन करती रहती। गुम्ती, कहीं कहीं दर-दर जाकर कुछ भिक्षा को मांग कर ले करा जाती, और भिक्षा लाने के बाद में उस भिक्षा को जब लेकर आती तो अपने बच्चे को भी खिलाती और स्वयं भी उसका पान करती एक दिन ब्रह्मनी ब्रहमण करते करते प्रदोश काल के समय पर शिम मंदिर में प्रवेश करी प्रदोश काल के समय और शंकर मंदिर में प्रवेश करा प्रदोश काल किसको कहते हैं सूर्य अस्त हो रहा हो रात्री प्रवेश कर रही हो दोनों का जब मिलन हो रहा हो वो प्रदोश काल कहला दोनों का जब मिलन हो रहा हो रात्री अपना चरन बढ़ाने के लिए आगे बढ़ रही हो, और दोनों का जा मिलन हो रहा है, वो प्रदोश काल है, वो प्रदोश का समय है, ब्राह्मनी मंदिर में प्रवेश कर रही, जब ब्राह्मनी मंदिर में प्रवेश करी, मंदिर के अंदर पहुची, प्रदोश काल क के उस समय में प्रदोश काल के उस समय में जब ब्राह्मनी ने देखा कि कोई भगवान की भक्ती में लगा हुआ है बगवान के रस्तत्व में डूबा हुआ है आज ब्राह्मनी के पास में कुछ पदार्त नहीं है अपने बच्चे का पेड़ बरने के लिए कोई सामगरी नही उस प्रदोष के समय पर शंक्र का भीशेक उजन कर रही थी, भगवान शिव की अराधना कर रही थी, दोग abbiamoन की अराधना में हुईि δोबु हुई है और कर रही है। यह कुछ पाने के लिए गई और इसके मन में आया कि मैं कुछ मुझे भोजन का कोई पदार्त मिल जावे मुझे कुछ भोजन मिल जावे और जब मुझे भोजन मिल जाएगा तब में जो पाऊंगी अपने बच्चे को भी पाऊंगी पर जिस मंदिर में वो प्रवेश करी थी जहां पर नारी पूजन कर रही थी शंकर की प्रदोशकाल में, वहां पर पड़ी हुई कुछ बस्तू को, इस ब्रामनी में मांग लिया, मेरे बालक को बहुत भूक लगी है, मेरा बच्चा बड़ा भूका है, इसके बोजन के लिए थोड़ी सी सामाकरी दे दीजी, इसके बोजन के लिए थोड़ा सा कुछ रस्तत्व दे दीजी, उसने उठाया थोड़ा सा पदार्त कुछ जो उसके पास में था, वो दिया, जब दिया, तो देने के बाद जब उसे प्राप्त हुआ, और होने के बाद में जब वो मिल गया उसको तो उसने उस समय पर उस पदार्त को जैसे ही मुख मेर लिया लेते सी कहा इसमें तो स्वाद नहीं है इसमें स्वाद नहीं है उस ब्राम्मनी ने बड़ा सुंदर एक संबाद कहा घर का जो बड़ा होता है ना गर का जो भयो होता है, घर का भुजुर्ग जो होता है, घर का जो पर्थम इस्थल प्राप्त करने वाला मेंड कुर्सी पर अच्छी जगहा पर बेटने वाला होता है ना, ब्राह्मन कहती है, वो कभी किसी वस्तू में एब नहीं देखता, मिनक नहीं निकालता, समाज के अनकुट होते हैं, समाज के जब अनकुट होते हैं, बड़े-बड़ी समाजों में जब कार्तिक महीने में अनकुट महोस्व होते हैं, बहुत सारा परशाद बनता है, जो बुजुर्ग होते हैं, बड़े समझदार लोग होते हैं, तो अनकुट की जब परशाद खान का लिफापा दिया 500 का लिफापा दिया 2000 का लिफापा दिया और भोजन ऐसा बनवाया एक व्यक्ति वह जो खाकर चुप्चाब चले गया और एक व्यक्ति वह जिसने परशाद पर उंगली उठाई इन दोनों को अनकूट की तारीक पर इनका नाम लिखलो और अगला वह उन्नती की सीड़ी पर चड़ता चले गया और जो मिनक निकालता रहा वो साल भर खटर पटर की जिंदगी जीता रहा भगवान के परिशाद में कभी भी ध्यान दखिएगा भगवान के परिशाद के अंतरगत स्वाद की कोई मूलता नहीं होती भगवान का परिशाद स इतना गे कितना बादाम कितना काजू कितना इलाइची डला है यहां तक सास्त्र कहता है कि भगवान का परशाद अगर बन रहा है तो उसकी सुगंद भी नहीं ली जाती है महाराज यहां तक सास्त्र कहता है जब तक भगवान उसको पानी ले तब तक उसका सुगंद भी नहीं ले लिए और कई कई जगा तो भगवान को परसाद अगर सुखा समान हाथ में आगे हिलाईची कैसी है मंदिर के अंदर जाने वाली है भगवान को डलने के लिए लाओ अगर किस की दुकान से आई कि नहीं इसमें सुगंदे की नहीं और फूल सुंग लिया उसके वाद भगवान को सुखार करेगा नहीं कई-कई घरो में तो हैंडी से डाल चलाती जाए नहीं हाथ में डाल के महाराच कि ब्राह्मनी ने जैसी मुख में लिया थूख दिया इस रिष्ट नहीं है जो रिश लूख रुश्काल उसमें कि अब कर चहरा वतारा है कि आप ब्राह्मन की दर्म पतनी पर आज आप तो अब दर जाकर अगर भीच्छा मांग रही हो क्योंड ढर्दर जाकर अगर भीक मंग रही हो तो इसमें आपके पती का दोष नहीं है दोस्ट आपका है क्योंकि आप भगवान के प्रिशाद में भी जुश्वाद देखी थी न यह आपका एक जन्मका नहीं है यह ना जाने कितने जन्मका ब्राह्मनी के मस्तिश्क में बेट गया ब्राह्मनी के उस पुकान वह बक्कल में अक्कल में बेट गया कि यह स्वाध नहीं देखना इसलिए प्रदोश वरत के अंतरगत ब्राह्मनी ने उस दिन से विचार कर लिया कि जैसे आप पूजन कर रही हो जैसे आप अराधना कर रह अब में स्वाद नहीं देखोंगे तो प्रदोश वृत करने वाले को ध्यान रखना चाहिए कि नमक का सेवन ना करे भोजन ना करे फलहार करे फलकाहार करे रिषयास करे और यदि आपने वृत का ले लिया भोजन का कि हम तो एक टाइम फलहार करेंगे कि तुन्हें अच्छे घर में पेदा किया अच्छा परिवार दिया अच्छा पती दिया अच्छी पतनी दी अच्छे बच्चे दिये अच्छा कुटुम्ब दिया घर दिया दुकान दी जमीन जाय जाद दी शरीर अच्छा दिया हाथ ते राक नाक मूसा बढ़िया दिया ए मैं कि ते तो क्या ज्यक्तर उपर कि एक ही डियता ऊड़ है यहां से चिपका देता है कि वा कर लेकि较 टेता यह जगडा कने जाते है उपर कि मुझे लिगा घर ज़ दिया हगाड को दन्हे राथ कि मुझे अच्छा कुछा था तो ये स्यूर वाला महराज दे दिया कथा सुनाने वाला शाम के समाई पर प्रदोश काल में बेल पत्री के पेड़ के नीचे चाइशंकर के मंदिर के दरवाजे पर या शिव मंदिर में अगर आप प्रदोश के दिन दिया लगाते हो सोंबार के दिन दिया लगाते हो तो एसा कोई व्यक्ति नहीं जिसको मेरे देवादी देव महा देओ मेरा विश्वनात भंडार नी भरता हो खाली नहीं छोड़ेगा देदेगा भंडार भर देगा कमी तो नहीं रख सकता यह पकाई तुम करने नहीं दो चार सुंबार करो उसके वाद के तो मारा जी हमने तो करा ता हमको थो मिला लाइं बोलो तो और जगत के लोगों के सामने जाकर मत करए ना केना तो देव अधी देव महा देव प्रदोष के दिन प्रयास करना चाहिए कि दात्री के समय पर आदा घंटा दस मिनिट बीस मिनिट जागरन करें जागरन मतलब थोड़ा भगवान का बजन कर ले चार-पांच मातना इखटी नहीं हो तो अपन अकेली कर लो अकेली कमें क्या अपन कम पड़े अराधन अकेली कर जब आपकी ग्यारा प्रदोष हो जाए 26 प्रदोष हो जाए तब उद्ध्यापन करो उद्ध्यापन दो ब्रहमनों को जोडे से बिलाओ ब्रामनों को जोड़े से बुला कर उनकी चरणों की पूजन करकर अराधना करकर सुन्धर मंडव तैयार करकर भगवान का उसमें सुन्धर रांगोली डाल कर मंडल बनवा कर पूजन करो शंकर भगवान की परदोश कर। एक दिन पहले गणेश की अराधना करो पूजन करो और प्रदोश वाले दिन जो मंडल बनाए है पूजन अर्चना करने के लिए जो स्थान दिया है उसकी अराधना करो खीर की आहुतियां दीजी एक सुाऩ वार महारा फिर ब्रहामन को जोडे से भोजन कराकर चरणो को नमन करतकर दक्षिना परदान करकर निवेदन करकर ब्रहामनों से कहें हे ब्राह्मन देउता आप हमें आशिरवात प्रदान करें कि जिस प्रदोश का हमने वरत किया है उस वरत का पुन्य फल हमें प्राप्त हो ऐसा ब्राह्मन चरण को नमन करकर प्रणाम करकर उनसे अपने मस्तक पर अक्छत छुड़वाएं फिर नमन करकर बोजन कराकर विदा करें शाम को भगवान का जागरण करें ऐसे प्रदोश वरत का उद्यापन कर अपने जीवन को सार्थक बनाएं ऐसा सुन्दर प्रदोश वरत का व्यक्षान वर्णन इसकंद पुराण में करा गया वही सकंद पुराण का प्रदोश वरत का वर्णन आपको शिव महा पुराण के इस सुन्दर संबाद में किया गया